फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे suji ka dhokla. इसके लिए मैंने बारीक वाली सूजी यूज़ की। अगर आपके पास नहीं है तो एक बार मिक्सर ग्राइंडर में मोटे वाली सूजी को चला लें। एक कप मैंने लिया है, दही भी मैंने एक कप लिया है, उसे मिक्स कर लिया। यहाँ मैंने हाफ़ टी स्पून जितना अदरक और हाफ़ टी स्पून जितना हरी मिर्च को क्रश करके लिया है। मैंने ऑयल डाला, इसमें नमक डाला है और वन टीस्पून जितना इसमें मैंने चीनी डाला है। इन्हें थोड़ा पानी ऐड करके हमें इडली जैसा बैटर इसे इसमें तैयार करना है। एक बार में पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा डालें और मिक्स करते जाएँ। आप देख सकते हैं हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है। तो इसे हम ढक करके 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। हम आगे का काम कर लेंगे। हमें स्टीमर बनाना है। स्टीमर के लिए मैंने यहाँ पे लीड को कपड़े से बाँध दिया है, कॉटन कपड़े से, ताकि जब स्टीम बनेगा तो आपके ढोकले के ऊपर नहीं गिरेगा। और आपको जिसमें स्टीम करना है उसमें आप पानी ले लें, उसमें स्टैंड लगाए, पानी उतना ही यूज करें जो आपके ढोकले के बर्तन को छू ना पाए और आप उसे स्टीम होने के लिए छोड़ दें। यहाँ जिस बर्तन में बनाना है उसमें मैंने थोड़ा ऑयल लेके ग्रीसिंग कर लिया है। यहाँ पे मैंने बैटर में एक पैकेट इनो ऐड किया है। इनो ऐड करने के बहुत के बाद आपको बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, बस आप इसे एक मिनट फेंटें, ये आपका तैयार है। आप उसके बर्तन में वापस इसे डाल दें। और अब हम फ्रेंड इसे स्टीमर में डाल देंगे और इसे हम लो टू मीडियम हीट पे 20 मिनट स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया है टूथपिक इंसर्ट करके, ये हो चुका है। अब हम इसे निकाल के ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ हम छौंके की तैयारी कर लेंगे। यहाँ मैंने टू टेबल स्पून जितना ऑयल ले लिया है, रिफाइंड ऑयल। इसमें हम डालेंगे राई, इसमें डालेंगे करी पत्ता, इसमें डालेंगे हरी मिर्च, स्लिट लगा के मैंने यूज़ किया है। इसमें तिल वाइट वाला यूज़ करेंगे और हींग ऐड करेंगे और हम थोड़ा इसे पका लेंगे, लो हीट पे पकाएँ। उसके बाद ये आपका हो चुका है। तो अब यहाँ पे हमारा dhokla भी पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और हमने जो छोका तैयार किया है हम उसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे। और आप अपने मनचाहे शेप में आप इसे कट कर सकते हैं। इस तरीके से बनाएँगे फ्रेंड्स dhokla तो आपका बहुत जालीदार बनके तैयार होगा, बहुत टेस्टी होता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत इजी है बनाना। मैंने आपको बहुत इजी तरीके से बताया है, आप एक बार इसे ज़रूर मेरे बताए तरीके से ट्राई कीजिए। और आप देख सकते हैं हमारा dhokla बहुत ही स्पंजी बन के तैयार हुआ है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप इसे ट्राई करने वाले हैं। ट्राई करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें, आप bell icon ज़रूर टैप करें। धन्यवाद।